हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel Natural Beauty. Natural Beauty में आप सभी लोग का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आप लोग के लिए मगध यूनिवर्सिटी के B.Ed 1st year का जो Elementary Education है उसका 7A होता है, Method paper जिसको बोलते हैं, वो आज मैं डिस्कशन करवाने वाला हूं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देना है। ठीक है, दस दस नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा प्रत्येक क्वेश्चन। एक्स पहला है, explain the concept of universalisation of elementary education, discuss the strength strengths and weaknesses of sir Sarva Shiksha Abhiyan, मतलब प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण की अवधारणा की व्याख्या करना है। सर्व शिक्षा अभियान के सशक्त एवं कमजोर पहलुओं का वर्णन करना है। दूसरा नंबर है, what are the objectives of elementary education, how these objectives can be achieved, मतलब प्रारंभिक शिक्षा के कौन-कौन से उद्देश्य हैं, उनके कैसे प्राप्त किया जा सकता है। तीसरा नंबर है, discuss the importance and need need of teaching aids in elementary education, प्रारंभिक शिक्षा में शिक्षण सहायक सामग्री के महत्व एवं आवश्यकता की चर्चा करना है। ठीक है, चौथा नंबर है, what do you mean mean by curriculum, highlight the need of for curriculum in primary school education, पाठ्यक्रम से आप क्या समझते हैं, पाठ्य प्राथमिक विद्यालयी शिक्षा में पाठ्यक्रम की आवश्यकता पर प्रकाश डालिए। ठीक है, पांचवा नंबर है, write short note of any four of the following, मतलब कि निम्नलिखित किन्हीं चार पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। पहला है characteristics of primary school teacher, प्राथमिक शिक्षा प्राथमिक विद्यालयी शिक्षकों की विशेषता बताना है। दूसरा है role of N G O in universalisation of elementary education, प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में गैर सरकारी संगठन की भूमिका। या तीसरा नंबर है role of S C E R T for the elementary education, मतलब प्रारंभिक शिक्षा के लिए एस सी ई आर टी की भूमिका लिखना है। डी नंबर है सर्व शिक्षा अभियान, सर्व शिक्षा अभियान मतलब इस पे लिखना है। या फिर ई नंबर है write what is the constitutional provision for elementary education, प्रारंभिक शिक्षा के लिए संवैधानिक प्रावधान क्या क्या है। या फिर छठा नंबर है role of the D I E T DIET, मतलब डाइट का मुख्य भूमिका। तो दोस्तों ये थी आप लोग का एलिमेंट्री।